नमस्कार, मैं प्रिय रंजन और आप देख रहे हैं मार्केट कमांडो। आज के इस एपिसोड में हम डिस्कस करने वाले हैं यस बैंक स्टॉक के बारे में। इस स्टॉक को डिस्कस करने का मुख्य कारण ये है कि यहाँ आप देखेंगे कि इस स्टॉक में एक वन साइडेड अप ट्रेंड पिछले दो दिन से देखने को मिल रहा है और लगभग इसका जो वॉल्यूम देखेंगे तो लगभग अड़सठ करोड़ तिहत्तर लाख तिरसठ हजार चार सौ चौरानवे के आसपास का वॉल्यूम है। यहाँ आप वॉल्यूम देखेंगे, ह्यूज वॉल्यूम ब्रेकआउट इस स्टॉक में दिखा है और आज भी लगभग छः सात परसेंट के आसपास का तेजी में है। जहाँ इस साइड आपको बायर दिख रहा है और ये सेलर दिख रहा है। ओपन लगभग पंद्रह रुपया तीस पैसे पे हुआ, उसके बाद स्टॉक ने लोज भी बनाए थे चौदह रुपया नब्बे पैसे, लेकिन उसके बाद इस समय पंद्रह रुपया साठ पैसे पे ट्रेड हो रहा है और हाई इसका सोलह रुपया पच्चीस पैसे के आसपास का था। तो सबसे पहले इस स्टॉक में तेजी क्यों आई उसको लेकर के बहुत सारा कल क्वेरी आ रहा था कि सर आपने ये तो बता दिया कि स्टॉक में तेजी आया, चार्ट भी समझा दिया, लेकिन ये तेजी आया तो आया क्यों? तो इस चीज़ को आसानी से समझेंगे कि इसका जो क्यू फोर अपडेट है जिसमें डिपॉजिट लगभग इक्कीस परसेंट का तेजी दिखा है और साथ में इस स्टॉक में देखेंगे कि इसके जो कासा अकाउंट है, ओवरऑल बैंक का स्ट्रक्चर जो है वो ओवरऑल सुधरते हुए दिख रहा है। यहाँ पे आपको दिख रहा है कि क्यू फोर को लेकर के जो भी अपडेट्स आए हुए हैं यहाँ कि लगभग इसके ग्रोथ में इतना परसेंट का तेजी दिखा है और ओवरऑल बैंक के स्ट्रक्चर सुधरते हुए आ रहे हैं। ओवरऑल हमारा जो डिस्कशन का मुख्य कारण है वो चार्ट को देखना है, चूंकि हम चार्ट पे ज़्यादा फोकस करते हैं और चार्ट कभी झूठ नहीं कहता है, तो पर्सनली मेरा न्यूज़ से ज़्यादा चार्ट पे फोकस होता है। ये बैंक का चार्ट है, ये आपको बैंक का चार्ट दिख रहा है जहां आप देखेंगे कि ये यस बैंक का चार्ट है और मैं एक मिनट आपको दिखाऊं, ये आपको यस बैंक का चार्ट दिख रहा है। इस चार्ट में आप देखिए तो आप पाएंगे कि एक बार ये फॉल्स ब्रेकआउट हुआ, यहाँ तक स्टॉक ने एक ब्रेकआउट दिया, उसके बाद फिर डाउन ट्रेंड आया कहाँ, ये बारह रुपये के आसपास का। फिर उसके बाद जो ये जो ब्रेकआउट मिला उसके बाद स्टॉक ने यहाँ यानी कि बीस रुपये तक के लेवल्स को टच किया, उसके बाद फिर से वन साइडेड डाउन ट्रेंड रहा। यहाँ से स्टॉक इस जो रेंज है कंसोलिडेशन रेंज, ये इसको हम क्या बोलेंगे, कंसोलिडेशन कंसोलिडेशन रेंज, और इस रेंज को ब्रेकआउट नहीं कर पाई। और उसके बाद हमने देखा कि सितंबर से लेकर के ये लगभग मार्च अप्रैल तक ये पूरा महीना स्टॉक कंसोलिडेशन में रहा, लगभग आठ नौ महीना ये कंसोलिडेशन में रहा। यहाँ पे फिर से इस स्टॉक ने एक ब्रेकआउट दिया है और जैसा कि कल हमने आपको कहा था कि पहला टारगेट जो टारगेट वन रहने वाला है वो टारगेट वन बीस रुपये का रहने वाला है और टारगेट टू जो इस स्टॉक में रहने वाला है, टारगेट टू टारगेट टू लगभग बत्तीस रुपये के आसपास का रहेगा, ये टारगेट रहेगा।
स्टॉप लॉस अभी देखिए सी एम पी कितने पे है, पंद्रह साठ, पंद्रह साठ पे है और ये पॉइंट है पंद्रह साठ, और स्टॉप लॉस बारह का लेना है। पहला टारगेट आपको ये हो जाएगा, सेकेंड टारगेट ये हो जाएगा और ओवरऑल ये ब्रेकआउट शानदार ब्रेकआउट दिख रहा है। और पर्सनली मैं चार्ट पे ज़्यादा बिलीव करता हूँ न्यूज़ की अपेक्षा। तो I hope कि एपिसोड आपको अच्छा लगा होगा। बाकी कुछ भी ऐसा स्टॉक जिसका डिस्कशन करना हो और आपको लगे कि उसमें कुछ व्यू लेकर के शेयर करना चाहिए, तो जितना ज़्यादा कमेंट आप लोगों का रहेगा श्योरली उस स्टॉक को भी हम डिस्कस करेंगे। बाकी हमारे WhatsApp ग्रुप से जुड़े, जहां सारे अपडेट्स आपको पर्सनली मिलते रहेंगे और बहुत सारे लोग जो जुड़े हुए हैं वो लाभ उठा।